Hello Everyone, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel the Learners Community। और आज की जो वीडियो होने वाली है वो 6th semester के स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है। और 6th semester में अगर आपके पास Political Science है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम Political Science Understanding Globalization की जो आपकी बुक है उसे कवर कर रहे हैं। और इसमें हम यूनिट नंबर 1 के ए सेक्शन को पूरा कवर कर चुके हैं और हमारा बी पार्ट चल रहा है। बी पार्ट का हमारा फर्स्ट जो इसकी वीडियो है वो मैं बना चुकी हूँ एंड then ये आपका सेकंड पार्ट है। अगर आपने अभी तक बी पार्ट का फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है, यानी हमारी वीडियो नंबर 1 नहीं देखी है, तो आप फटाफट से उसे देख लीजिए पहले एंड then फिर इस वीडियो को देखना, ताकि आपको ये पूरा अच्छे से चैप्टर समझ में आ जाए। चलिए फिर हम स्टार्टिंग करने से पहले आपके जो चैप्टर है उसका नाम देख लेते हैं। आपके चैप्टर का नाम है आयाम, आर्थिक, राजनीतिक, तकनीकी और सांस्कृतिक। यानी हम इस चैप्टर में मेनली आर्थिक, राजनीतिक, तकनीकी और सांस्कृतिक आयामों के बारे में बात कर रहे थे, जिसमें हम वैश्वीकरण से रिलेटेड चीजें करके देख रहे थे, यानी वैश्वीकरण को जोड़कर देख रहे थे। और पिछली वीडियो में हमने वैश्वीकरण और संस्कृति को साथ में मिलाकर देखा और सेकंड हेडिंग हमने देखी थी वैश्वीकरण और वैश्विक गांव, यानी वैश्वीकरण और वैश्विक गांव क्या है और किस तरह से ये विश्व को प्रभावित करता है, ये देखा था। एंड then third हमने देखा था सांस्कृतिक वैश्वीकरण को, यानी सांस्कृतिक वैश्वीकरण को किस तरह से सुविधाजनक बनाने के कारक हो सकते हैं। वैश्वीकरण का सांस्कृतिक आयाम जो है आज हम उसको देखने वाले हैं। एंड अगर आपने मेरी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है और प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप जल्दी से प्रीवियस वीडियोस देख लीजिए और मेरी ये वीडियोस को लाइक भी कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ताकि मोर वीडियोस के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकें और आप और भी सब्जेक्ट अपने कवर कर सकें और ba में अच्छे नंबर ला सकें। चलिए फिर बिना देरी किए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का हमारा चैप्टर। हमारी जैसे कि हेडिंग ही है वैश्वीकरण का सांस्कृतिक आयाम, यानी हम वैश्वीकरण को इस बार संस्कृति से रिलेटेड देखने वाले हैं, संस्कृति के साथ जोड़कर देखने वाले हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। वैश्वीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें विश्व के विभिन्न क्षेत्रों और संस्कृति के बीच आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक संबंधों का आदान-प्रदान होता है। यानी वैश्वीकरण जो है वो एक ऐसी प्रक्रिया है जो विभिन्न क्षेत्रों के साथ, यानी विश्व के सभी क्षेत्रों के साथ आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक संबंधों को स्थापित करती है और उनकी संस्कृति की, राजनीति, आर्थिक व्यवस्था का आदान-प्रदान देखने को मिलता है। इसमें इस प्रक्रिया के द्वारा विभिन्न देशों और संस्कृतियों एक दूसरे के साथ विविधता और समृद्धियों को साझा करती हैं।
यानी ये जो प्रक्रिया है इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि एक संस्कृति दूसरी संस्कृति के साथ अपनी विविधता और समृद्धि जो है उसको साझा करती हुई हमें दिखाई देती है। वैश्वीकरण के इस संदर्भ में सांस्कृतिक वैश्वीकरण एक महत्वपूर्ण आयाम है जो सांस्कृतिक संदर्भ में विभिन्न देशों के बीच संवाद को बढ़ावा देती है। यानी अगर हम वैश्वीकरण के संदर्भ में देखें तो सांस्कृतिक आयाम बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो विभिन्न देशों के बीच में अच्छे संवाद और अच्छे संबंध स्थापित करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसीलिए हमें वैश्वीकरण के अंतर्गत सांस्कृतिक संबंधों को भी जानना जरूरी है। सांस्कृतिक वैश्वीकरण के माध्यम से नृविज्ञान, समाजशास्त्र, संचार, सांस्कृतिक अध्ययन, भूगोल, राजनीतिक विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंध जैसे विभिन्न क्षेत्रों के विद्वानों को एक साथ आने का मौका मिलता है। यानी अगर हम कहें तो वैश्वीकरण की वजह से ही जितने भी शास्त्रीय, जितने भी लोग हैं, यानी समाजशास्त्रीय हुए, समाचार हुए, सांस्कृतिक अध्ययन वाले लोग हुए, भूगोल, राजनीति विज्ञान, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, इन सभी को एक साथ जोड़ने का मौका मिलता है वैश्वीकरण के कारण। तो ये बात बिल्कुल सही होगी क्योंकि वैश्वीकरण ही इन सभी चीज़ों को मौका देता है एक साथ जुड़ने का, एक साथ अपने विचारों को साझा करने का। यह उन्हें साझा प्लेटफॉर्म पर अपने विचारों और अनुभवों को साझा करने की सुविधा प्रदान करता है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया। इसके अलावा सांस्कृतिक वैश्वीकरण द्वारा विभिन्न देशों के लोगों के बीच संबंध और समझ में सुविधा होती है, जो उन्हें विभिन्न सांस्कृतिक और धार्मिक विचारों को समझने और समर्थन करने में मदद करता है। यानी वैश्वीकरण की वजह से और जो अन्य देशों के लोग हैं वो अपने संबंधों को अच्छा स्थापित कर पाते हैं और उनकी सांस्कृतिक और धार्मिक विचारों को समझते हैं और उनका समर्थन भी कर पाते हैं, उन्हें बढ़ाने का भी प्रयास करते हैं। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा सांस्कृतिक वैश्वीकरण एक अद्वितीय पहलू है। अमेरिकी फास्ट फूड चीजों के व्यापारिक विस्तार का प्रसार है, जिसमें से मैकडोनल्ड्स और स्टारबक्स जैसी कंपनियां अब विश्व भर में उपलब्ध हैं। यानी अगर हम देखें तो वैश्वीकरण की वजह से जो अमेरिका का फास्ट फूड है ये बहुत ज्यादा विस्तार पर है। अगर हम उदाहरण के लिए लिखें तो हम मैकडोनल्ड्स और स्टारबक्स का नाम लिख सकते हैं, जो कि अब उभरती हुई कंपनी है फास्ट फूड के मामले में, जो कि अमेरिका की उपलब्धि है, जो अमेरिका ने पूरे विश्व को दी है और पूरे विश्व में इनका प्रभाव देखने को मिलता है, जिससे सांस्कृतिक न्याय को बढ़ावा मिल रहा है। इस प्रकार यह उदाहरण दिखाता है कि सांस्कृतिक वैश्वीकरण ऐसे आर्थिक प्रक्रिया और उत्पादों के माध्यम से संस्कृति के बीच अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव को बढ़ावा देता है। यानी इन सभी उदाहरणों से हम देख सकते हैं कि किस तरह से ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बढ़ावा देता है और इस चीज को बढ़ाने का प्रयास करता है ताकि एकजुटता देखी जा सके। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट आप लोग इस पॉइंट में आगे लिख सकते हैं, वैश्वीकरण के साथ सांस्कृतिक विविधता के माध्यम से संस्कृतियों के बीच बढ़ते संघर्ष की प्रक्रिया भी जुड़ी है। इसके साथ ही सामुदायिक रूप से वैश्विक सांस्कृतिक समृद्धि के लक्ष्य को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न संगठनों और अंतर्राष्ट्रीय मंचों की भूमिका भूमिका है। यानी वैश्वीकरण जो है वो ऐसे ही नहीं सामने आया है, उसके लिए अंतर्राष्ट्रीय मंचों ने भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और अब भी अंतर्राष्ट्रीय मंच महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं वैश्वीकरण को आगे बढ़ाने के प्रयास में। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है हमारा, इस दिशा में सांस्कृतिक वैश्वीकरण का अद्वितीय आयाम उन अध्ययनों में पाया जाता है जो सांस्कृतिक विविधता और विभिन्नता को समझने, समर्थन करने और संरक्षण करने का काम करते हैं। यानी हम वैश्वीकरण की जो अद्वितीयता है उसको हम सांस्कृतिक विविधता और विभिन्नता में देख सकते हैं, ठीक है। यह उन्हें विभिन्न धार्मिक भाषाई धार्मिक भाषाई और सांस्कृतिक अभिव्यक्तियों के रूप में विभिन्न संस्कृतियों के साथ समर्थन करता है। यानी ये जो वैश्वीकरण है वो सभी धार्मिक, भाषाई और सांस्कृतिक अभिव्यक्तियों के रूप में प्रस्तुत करता है और सभी व्यक्तियों तक पहुंचाने का कार्य करता है। इस प्रकार सांस्कृतिक वैश्वीकरण न केवल एक संयोजनात्मक सामाजिक और आर्थिक प्रक्रिया है, बल्कि यह एक ऐसा माध्यम भी है जो लोगों के बीच साझा समर्थन, समझ और सामान्यता को बढ़ावा देता है। यानी हम ये कह सकते हैं कि ये सांस्कृतिक वैश्वीकरण जो है वो केवल संयोजनात्मक सामाजिक और आर्थिक प्रक्रिया नहीं है, बल्कि ये एक ऐसा माध्यम है जो लोगों के बीच में समझ और समझ और समर्थन को बढ़ावा देने का भी प्रयास करता है। आई होप आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। चलिए हम आगे चलते हैं। अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट स्टार्ट होता है जो है वैश्वीकरण के तकनीकी आयाम। यानी अब हम वैश्वीकरण को तकनीकी आयामों के साथ जोड़कर देखने वाले हैं कि वैश्वीकरण का तकनीकी स्तर पर क्या प्रभाव देखने को मिलता है। वैश्वीकरण का तकनीकी आयाम उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि सांस्कृतिक और आर्थिक आयाम। यानी हम ये कह सकते हैं कि वैश्वीकरण का जो तकनीकी आयाम है वो भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है जिस तरह से सांस्कृतिक और आर्थिक आयाम है। यह आधुनिक प्रौद्योगिकी के उपयोग के माध्यम से विश्व के लोगों के बीच संचार और संबंधों को मजबूत करता है। तकनीकी वैश्वीकरण ने सामाजिक और आर्थिक जीवन के ढंग को बदल दिया है, जिससे सभी लोग एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं। यानी जो वैश्वीकरण की वजह से तकनीकी आयामों में परिवर्तन हुआ है, उसकी वजह से जो लोग हैं वो एक दूसरे के साथ जुड़ पाते हैं, एक दूसरे के साथ अच्छे संबंध स्थापित कर पाते हैं और अपने अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में उत्पादन को अधिक आसानी से पहुंच सकते हैं। यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो उनके बाजार होते हैं या ये कहें उनके जो उत्पादक होते हैं, उन तक उनकी जो पहुंच है वो आसानी से पहुंच पाते हैं और उन्हें खरीद और बेच सकते हैं अपने उत्पादनों को।
इसमें सबसे पहला तकनीकी आयाम है व्यापारिक क्षेत्र का वैश्वीकरण। यानी सबसे पहले अगर हम तकनीकी आयाम में बात करें तो उसमें व्यापारिक क्षेत्र का वैश्वीकरण देखने को मिलेगा। ओके, चलिए फिर हम लोग आगे चलते हैं। आगे आप देखते हैं इसमें हम क्या लिख सकते हैं। आगे आप लोग लिख सकते हैं प्रौद्योगिकी के उपयोग से विभिन्न देशों में व्यापारिक संबंधों में सुधार हुआ है। लेन देन के ऑनलाइन प्रक्रिया, अनुसंधान और विकास में प्रगति और राष्ट्रीय सीमाओं के पार संसाधनों का उपयोग, ये सभी तकनीकी वैश्वीकरण के माध्यम से हो रहा है। यानी देखिए जो तकनीक है उसकी वजह से औद्योगिक क्षेत्र में बहुत ज्यादा परिवर्तन देखने को मिले, उन्होंने संबंध अच्छे स्थापित करने शुरू करे और सबसे इम्पोर्टेंट उन्होंने लेन देन के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया को चुना, ऑनलाइन चीजें स्टार्ट करी, जिसकी वजह से जो उनका विकास था वो और ज्यादा होने लगा और, और ज्यादा वो चीजें बढ़ने लगी। यह सभी तकनीकी वैश्वीकरण के माध्यम से हो रहा है। यानी ऑनलाइन जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं सारी चीजें किसकी वजह से, तकनीकी वैश्वीकरण के माध्यम से ही तो हो रही हैं, जिससे विभिन्न देशों के बीच व्यापारिक संबंध मजबूत हो रहे हैं और उत्पादन के खरीद बिक्री में आसानी हो रही है। यानी इसकी वजह से क्या हो रहा है, जो उत्पादन है उसकी जो खरीदारी है और उसकी जो बिक्री है वो आसानी हो जाती है। कोई भी व्यक्ति उसे आसानी से खरीद लेता है जब वो ऑनलाइन मोड में होती है। कोई भी परचेज कर सकता है, जैसे कि आप लोग हैं, आप लोगों को अगर नोट्स चाहिए तो आप इजीली हमारा ऐप The Learners Community को डाउनलोड करेंगे और वहाँ जो भी आपको नोट्स चाहिए आप वहाँ से उन्हें परचेज कर पाएंगे। ऐसा नहीं है आप हमारे घर आएंगे या फिर हमारे ऑफिस आएंगे तब हम आपको देंगे, नहीं, आप ऑनलाइन पेमेंट करेंगे, हम आपको ऑनलाइन ही, ही आपको वो प्रोवाइड करा देंगे, या आपको जैसे भी आपको जिस भी मोड में चाहिए हम उस मोड में आपको प्रोवाइड करा देंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि आप हमें ऑफलाइन पैसे देने आएंगे या एंड ऑल, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप हमारे नोट्स भी परचेज करते हैं। तो यही है कि प्रौद्योगिकी जो है उसने हमारे व्यापार और जो हमारे संबंध थे उनको और ज्यादा अच्छा करने और उन्हें विकास करने में मदद की है, इसलिए प्रौद्योगिकी भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। आई होप आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी। अब हम दूसरी तरफ चलते हैं, यानी अब हम नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। नेक्स्ट आप इसमें क्या लिख सकते हैं उसको देखते हैं। नेक्स्ट आप लिख सकते हैं दूसरा तकनीकी आयाम है Social Media का प्रयोग। यानी अगर हम दूसरे आयाम की बात करें तो Social Media का प्रयोग, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं ये Social Media ही तो है जिसके जरिए मैं आपको पढ़ा रही हूँ और आप पढ़ रहे हैं, इसीलिए Social Media भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है लोगों को कनेक्ट करने के लिए, लोगों को एक साथ जोड़ने के लिए, इसीलिए हम Social Media को भी लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए फिर हम इसको आगे देख लेते हैं इसमें आप क्या लिख सकते हैं। Social Media ने विश्व के लोगों के बीच संचार को बदल दिया। यह लोगों को अपने विचारों और विचारों को साझा करने की सुविधा प्रदान करता है। यानी Social Media की वजह से जो संचार की पुरानी प्रक्रिया थी वो बदल गई है और अब लोग कोसों मील रहकर ही अपने विचारों को आदान प्रदान कर सकते हैं, अपनी सुविधा को बता सकते हैं। अब देखिए मैं आपको पढ़ाने आपके घर तो नहीं आ रही हूँ, सब सभी लोगों के कितने सारे बच्चे देख रहे हैं, पर मैं किसी के घर नहीं आ रही हूँ, मैं अपने घर से पढ़ा रही हूँ और आप लोग अपने घर से देख रहे हैं। आप मुझे नहीं पता आप लोग कहाँ रहते हो, कितनी दूर रहते हो मुझसे। तो Social Media की वजह से ये जो दूरियां होती हैं ये सिमट गई हैं और जो संचार के साधन थे वो बढ़ गए हैं और अब हम अपने विचार, सोच सभी एक दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं। जैसे कि आपको इस वीडियो को देखने के बाद कैसा फील हुआ आप मुझे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, मैं उन चीज़ों को पढ़ूंगी तो मुझे भी पता चलेगा हाँ मेरी वीडियोस अच्छी थी या नहीं। ये कैसे पॉसिबल है? Social Media की वजह से। इसीलिए Social Media भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाती है हमारे वैश्वीकरण को लेकर और उन्हें अपने देश और विश्व की राजनीति में भाग लेने में सक्षम बनाती है। Social Media के माध्यम से विभिन्न देशों के लोग आपस में जुड़ सकते हैं, यानी Social Media का माध्यम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी देश या देश के अंदर भी जुड़ने के लिए, ओके। और अपने विचारों को बदल सकते हैं, यानी हम Social Media के जरिए अपने विचारों में परिवर्तन भी देखने को मिलते हैं हमें। यह एक महत्वपूर्ण माध्यम है जो लोगों के आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक संदेश पहुंचाने में मदद करता है। यानी हम Social Media के जरिए आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक और मनोरंजन भी बहुत सारी सुविधाएं प्रदान करते हैं और बहुत सारी मदद भी देखने को मिलती है। ये Social Media हमारी मदद ही तो करती है आर्थिक रूप में। अगर हमें कोई प्रॉब्लम है, सामाजिक या राजनीतिक कोई भी समस्या होती है तो हम उसका समाधान ढूंढने के लिए Social Media का यूज भी करते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तीसरा तकनीकी आयाम के अंदर आप क्या लिख सकते हैं, परिवहन का वैश्वीकरण, यानी परिवहन का वैश्वीकरण भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम इसको देख लेते हैं। प्रौद्योगिकी के उपयोग से लोग अब दुनिया भर में आसानी से यात्रा कर सकते हैं। उड़ानें, रेलगाड़ी और सड़क परिवहन के तकनीकी विकास लोगों को अधिक नौकरी और अवसर प्रदान किए हैं। यानी वैश्वीकरण की वजह से हम अब एक देश से दूसरे देश या कहीं भी यात्रा करना पॉसिबल है, जिसकी वजह से उड़ानें, रेलगाड़ी और जो यातायात के साधन होते हैं सभी में परिवर्तन हुआ है, जिसकी वजह से नौकरियों में भी ये बढ़ोतरी देखने को मिलती है और उन्हें पारिवारिक दायित्वों को पूरा करने का और अधिक समय दिया है। इससे लोगों की जीवन शैली में बदलाव आया है और वह अब अपनों को पूरा करने में सक्षम हो रहे हैं। यानी ये लोगों के जो जीवन होता है, जो हमारा पर्सनली जीवन है या फिर ये कहें हमारी पर्सनल लाइफ जो होती है उस पर भी इफेक्ट डालता है। जब हम अपना टाइम बचा पाते हैं तो हम पर्सनली लाइफ में या फिर अपने फैमिली मेंबर्स, पारिवारिक जीवन को सुधारने पर बल देते हैं, जिसकी वजह से लोगों की जो जीवन शैली है उसमें परिवर्तन देखने को मिला है। लोग अपने सपनों को पूरा कर पाते हैं, अपनी क्षमताओं को बढ़ा रहे हैं तकनीकी की वजह से ही, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा तकनीकी आयाम के माध्यम से वैश्वीकरण ने संसार के लोगों के जीवन को कई तरह से प्रभावित किया है। इसने लोगों के एक दूसरे के साथ और अपने विश्व के साथ अधिक जोड़ा है। यानी तकनीकी आयाम की वजह से लोग जो हैं वो अपने जीवन को एक दूसरे के साथ और विश्व के साथ जोड़कर देख पाते हैं और उन्हें एक बेहतर और अधिक सम्मिलित भविष्य की ओर ले जाता है। यानी अब उन्हें ये जो चीज़ है बेहतर और अच्छे भविष्य की ओर ले जाने का कार्य करती है। आई होप आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आप क्या लिख सकते हैं? <coughs> तकनीकी आयामों के साथ वैश्वीकरण का एक महत्वपूर्ण उदाहरण है ई कॉमर्स के क्षेत्र में वृद्धि। यानी तकनीकी आयामों में एक महत्वपूर्ण उदाहरण के रूप में हम ई कॉमर्स के क्षेत्रों में जो वृद्धि हो रही है उसको देख सकते हैं। अब लोग ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपनी विभिन्न आवश्यकताओं के लिए उत्पादों और सेवाओं को आसानी से खरीद सकते हैं। यानी अब हम जो हैं वो ऑनलाइन चीजों पर आ गए हैं, यानी हम ऑनलाइन कोई भी चीज अपनी सुविधा के अनुसार खरीद सकते हैं और उससे बेच भी सकते हैं। उदाहरण के रूप में विश्व के विभिन्न देशों के लोग विभिन्न ई कॉमर्स साइटों से उत्पादनों को खरीदने और बेचने में सक्षम हो रहे हैं, जिससे व्यापारी और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विस्तार हो रहा है। यानी जितने भी हमारे अन्य देश हैं या फिर हमारे ही देश में देख लीजिए, अब कितनी ऑनलाइन शॉपिंग्स वगैरह या ऑनलाइन खरीदारी हो रही है, जिसकी वजह से क्या है, व्यापार जो है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंच रहा है और उसका विस्तार धीरे-धीरे बढ़ रहा है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है किसी भी व्यापारी के लिए, उसके व्यापार को बढ़ाने के लिए। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आप एक और उदाहरण के रूप में लिख सकते हैं अनुसंधान और विकास के क्षेत्र में तकनीकी वैश्वीकरण का प्रभाव। यानी अब हम अनुसंधान और विकास के क्षेत्र में भी तकनीकी वैश्वीकरण को देख सकते हैं। वैश्विक संगठनों के माध्यम वैश्विक संगठनों के अध्ययन केंद्र के माध्यम से वैश्विक समुदाय विभिन्न प्रौद्योगिकी और विज्ञान के क्षेत्र में सहयोग कर रहे हैं। यानी हम वैश्विक संगठनों के माध्यम या केंद्र से हम दिए केंद्र से हम ये देख सकते हैं कि वैश्विक जो समुदाय हैं वो विभिन्न प्रौद्योगिकी और वैज्ञानिक क्षेत्रों में सहयोग कर रहे हैं, जैसे कि रूपांतरित ऊर्जा स्रोत, साइबर सुरक्षा और जीवन विज्ञान। यानी कि हम साइबर सेल्स जो होती हैं, साइबर सुरक्षा से रिलेटेड और साइबर सुरक्षा के साथ साथ में जीवन विज्ञान जो होता है उसमें भी हम तकनीकी आयाम को देख सकते हैं। इसने न केवल वैज्ञानिक समूहों को अपनी अनुसंधान और विज्ञान की क्षमता में सुधार हुए हैं, बल्कि उन्हें वैज्ञानिक स्तर पर साझा करने और संसाधनों को भी ही लाभ मिला है। यानी इसकी वजह से सिर्फ सुधार ही देखने को नहीं बल्कि जीवन को अच्छा स्तर देने में और उसे आगे बढ़ाने में और उसे सुधारने में भी इसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही है। आई होप आपको ये पूरा टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा। एंड नेक्स्ट हमारा टॉपिक स्टार्ट होता है वैश्वीकरण के तकनीकी आयामों की चुनौतियां। यानी अब हम वैश्वीकरण की जो तकनीकी आयाम होते हैं उनकी जो चुनौतियां हैं अब हम उनको देखने वाले हैं कि, कि क्या-क्या चुनौती फेस करने को मिलती है तकनीकी आयाम में। वैश्वीकरण के तकनीकी आयामों को चुनौतियों में तकनीकी विभाजन एक महत्वपूर्ण कारक है। यानी वैश्वीकरण की चुनौतियों में तकनीकी विभाजन जो है, है वो सबसे महत्वपूर्ण कारक है। यहाँ तकनीकी वैश्वीकरण का मतलब है कि तकनीकी उपकरणों, विज्ञान और अन्य संसाधनों का उपयोग करके विभिन्न समाजों और क्षेत्रों को एक साथ लाने की प्रक्रिया। यानी तकनीकी वैश्वीकरण का यहाँ सीधा-सीधा मतलब ही यह है या इसका तात्पर्य यही है कि संसाधनों का उपयोग करके विभिन्न समाजों, क्षेत्रों और इन सभी को साथ में लाने की जो प्रक्रिया है वही तकनीकी ही वैश्वीकरण है। हालांकि यह प्रक्रिया पूरे विश्व में नहीं है, हर जगह बराबर रूप से सफल रहती है और इसका एक मुख्य कारण तकनीकी विभाजन है। यानी हम ये नहीं कह सकते कि जो तकनीकी वैश्वीकरण है वो हर जगह विकसित है, नहीं, और हर जगह इसका बराबर ही रूप भी नहीं देखने को मिलता। इसी वजह से जो तकनीकी विभाजन है वो एक महत्वपूर्ण समस्या के रूप में या चुनौती के रूप में तकनीकी वैश्वीकरण के सामने आती है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं राष्ट्रीय और समुदायों के बीच तकनीकी विभाजन के कई कारण हो सकते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में तकनीकी विकास की अधिक उद्यतन न होना, उपकरणों और सेवाओं की कमी और विभिन्न आर्थिक, सामाजिक और भौगोलिक प्रौद्योगिकियों के कारणों के विभाजन हो सकते हैं। यानी तकनीकी आयामों के विभाजन के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जिसमें से आप लिख सकते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में या फिर ऐसे क्षेत्रों में जहां अच्छी सुविधा ना हो, उपकरण ना हो और सेवाएं ना हो, सेवाओं की कमी हो, आर्थिक रूप में, सामाजिक रूप में, भौगोलिक रूप में वहाँ जो विभाजन है वो देखने को मिलता है, तो वहाँ तकनीकी विभाजन भी सिंपली आप देख सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ भी अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में तकनीकी विभाजन की समस्या अधिक गंभीर होती है क्योंकि वहां तकनीक की पहुंच महत्वपूर्ण सेवाओं तक पहुंचने में कठिनाई उत्पन्न कर सकती है, जैसे कि स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा और साधारण आवश्यकताओं की पूर्ति। यानी हम ग्रामीण क्षेत्रों में तकनीकी विभाजन आसानी से देख सकते हैं वहाँ, क्योंकि जो सेवाएं होती हैं उनकी पहुंच बहुत कम होती है, जैसे कि हम स्वास्थ्य सेवाओं, शिक्षा सेवाएं और संसाधन की जो आवश्यकताएं होती हैं उनकी जो आपूर्ति है वो बहुत कम लिमिट में होती है, जिसकी वजह से हम इसका विभाजन आराम से ग्रामीण क्षेत्रों में देख सकते हैं और आपके गाँवों में भी ये चीज़ होगी, क्योंकि मेरे गाँव में भी हम लोग ये चीज़ फेस करते हैं। जहाँ मेरा गाँव है वहाँ मैंने ये चीज़ देखी है। आप भी कभी नोटिस करना, वहाँ बहुत ज़्यादा तकनीकी विभाजन देखने को मिलता है। नेक्स्ट आप लोग लिख सकते हैं, इसके अलावा शहरी और अर्बन क्षेत्रों में भी तकनीकी विभाजन का मामला होता है। यहाँ तकनीक की पहुंच तो अधिक होती है, लेकिन आर्थिक, सामाजिक और अन्य फायदों का वितरण बराबर नहीं हो पाता। यानी हम ये भी कह सकते हैं शहरी और जो अर्बन क्षेत्र होते हैं वहाँ भी हम तकनीकी विभाजन देख सकते हैं। सिर्फ गांवों में ही नहीं बल्कि अर्बन और शहरी क्षेत्रों में भी तकनीकी विभाजन देखा जा सकता है, क्योंकि यहाँ आर्थिक, सामाजिक और अन्य सुविधाएं तो उपलब्ध होती हैं लेकिन बराबर नहीं होती। उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कभी भी बराबर नहीं होता, कहीं ज़्यादा है कहीं कम है, ये चीज़ देखने को मिलते हैं। इसके फलस्वरूप शहरी क्षेत्रों में भी अधिकतर लोगों को उत्पादकता और आर्थिक संभावनाओं में समान दर्जे से भाग नहीं मिलता। यानी शहरों में भी हम बहुत सारी जगह ऐसे देख सकते हैं जहां सभी लोगों को आर्थिक या सामाजिक क्षेत्र में समान भागीदारी नहीं मिल पाती है और वो पीछे रह जाते हैं। इसी वजह से हम इसके पिछड़ेपन को शहरों में भी देख सकते हैं। इस प्रकार तकनीकी विभाजन समाज की समृद्धि और उन्नति में बाधा का सामना करा सकता है और इसे हल करने के लिए समुच्चय समाज में सहयोग और विकास की नीतियों की आवश्यकता है। यानी अगर हम चाहते हैं इन सारी प्रॉब्लम्स का हल ढूंढना तो पूरे समाज को एक साथ लेकर चलना हमें आवश्यक है, तभी हम इन सारी समस्याओं से आगे बढ़ पाएंगे और इनसे ऊपर उठ पाएंगे। इसीलिए समाज को एक साथ लाना और एक साथ चलना ही इसका सल्यूशन हो सकता है। नेक्स्ट आपका पॉइंट स्टार्ट होता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण की तुलना में प्रतियोगिता का उपयोग। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। अधिकांशतः देशों के संसाधन का निष्कर्षणीय और उपयोगी करने के लिए अच्छे प्रकार की तकनीकों की आवश्यकता होती है। यानी सुविधाओं को अच्छे पहुंचाने के लिए, उसके निष्कर्ष के लिए हम कह सकते हैं कि तकनीक की अच्छी तकनीक की आवश्यकता होती है। ऐसी तकनीक समृद्ध देशों के उपलब्ध होती है, यानी ऐसी जो तकनीक होती है वो समृद्ध देशों में उपलब्ध होती है, जिसे हम विकसित देश कहते हैं। यानी ऐसे देश जो विकसित हैं उनके पास ऐसी तकनीकें होती हैं। ऐसे देश अपनी तकनीकों का प्रयोग विकासशील देशों के संसाधनों का उपयोग करने के लिए करते हैं। उदाहरण के लिए कुछ प्रकार की बहुराष्ट्रीय कंपनियों की उपस्थिति पर्यावरणीय क्षति से जुड़ी होती है और इसीलिए अक्सर कई देशों में नागरिक समाज, समूह या पर्यावरणवादी द्वारा इसका विरोध किया जाता है। यानी हम ये कह सकते हैं कि जो बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियां होती हैं या ये कहें जो विकसित देशों की कंपनियां होती हैं, उनके पास ऐसी सुविधा होती है और वो इन सुविधाओं का लाभ उठाती हैं और ऐसे देशों में जाके कंपनियां लगाती हैं जहां ये सारी सुविधा नहीं है और लोग लगाने भी देते हैं क्योंकि उनके पास ये सुविधा नहीं है इसलिए, लेकिन वो इसका गलत फायदा उठा के वहाँ के जो पर्यावरण है उसको क्षति पहुंचाती हैं, उसको नुकसान पहुंचाती हैं, वहां से लाभ कमाना चाहती हैं। इसलिए वहाँ के कुछ समाज, ये कह सकते हैं नागरिक समाज या समूह या फिर ये पर्यावरणवादी होते हैं जो पर्यावरण से रिलेटेड चीजें करते हैं, पर्यावरण का सुरक्षा करते हैं, वो इस चीज का विरोध करते हैं, इसीलिए हम इसका विरोध भी देख सकते हैं। ठीक है, आई होप आपको ये चीज भी समझ में आ गई होगी। चलिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे आप इसमें कंटिन्यू कर सकते हैं। सीमाओं के पार सूचना और प्रौद्योगिकी का प्रभाव अर्थशास्त्र, राजनीति और संस्कृति के पद पर चुनावों के माध्यमों से प्रकट होता है। Online social media networking platform और मीडिया के प्रभुत्व ज्ञान निर्माण और प्रसारों को प्रभावित करने एक शक्तिशाली मीडिया के रूप में उभरा है। यानी ये एक मीडिया के रूप में भी उभरा, उभरता हुआ दिखाई देता है। लोगों के दिमागों को चेंज करने और जो हमारा वैश्वीकरण है उसके प्रति अच्छी अच्छी चीजें बताता है, सिर्फ नेगेटिव पॉइंटों को छुपाने का भी कार्य ये कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलता है। विकासशील और विकसित शहरों और ग्रामीण अमीर बनाम गरीब के बीच तकनीकी विभाजन तकनीकी वैश्वीकरण का एक निहित रहा है। यानी हम वैश्वीकरण के अंतर्गत विकासशील देश और विकसित देश में जो अंतर है तकनीक को लेकर वो हमेशा देखने को मिलता है। हम उस चीज को हमेशा से ही देखते हुए आए हैं। आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। अब हम देखेंगे वैश्वीकरण विरोधी आंदोलन। यानी देखिए कोई भी चीज है उसकी अच्छे अच्छे इफेक्ट हैं तो उसके नेगेटिव इफेक्ट भी जरूर होंगे। अब हमने पॉजिटिव इफेक्ट तो देख लिए, अब हम उसके नेगेटिव इफेक्ट देखेंगे कि उसके क्या नेगेटिव इफेक्ट पड़ते हैं, क्योंकि कोई भी चीज क्यों ना हो उसके अच्छे और बुरे, नेगेटिव और पॉजिटिव इफेक्ट दोनों ही होते हैं। तो हम जैसे ही अच्छे इफेक्ट देख चुके हैं, अब हमारी बारी है कि हम उसके नेगेटिव इफेक्ट या फिर उनके जो विरोधी आंदोलन है वो देखते हैं कि वो आंदोलन क्यों हो रहे हैं, किस तरह से वो विरोधी आंदोलन देखे जा सकते हैं। अब हम इसमें क्या लिख सकते हैं, देखिए वैश्वीकरण विरोधी आंदोलन वह सामाजिक आंदोलन है जो 20वीं सदी के अंत के दौरान विकास के विरोध में उठे। यानी वैश्वीकरण विरोधी आंदोलन वो आंदोलन है जो 20वीं शताब्दी के अंत में उठे थे। इन आंदोलनों में लोगों ने विशेष रूप से वैश्वीकरण और विश्व व्यापार के खिलाफ आवाज उठाई। यानी ये जो आंदोलन हो रहे थे ये वैश्वीकरण के खिलाफ तो थे ही और विश्व व्यापार के खिलाफ भी थे। इनमें से एक महत्वपूर्ण उदाहरण है 1999 में सिएटल की लड़ाई, जो विश्व व्यापार संगठन, व्यापारिक संगठन और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के खिलाफ थी। यानी 1999 में सिएटल की एक लड़ाई हुई थी जो कि विश्व व्यापारिक संगठनों के विरुद्ध थी, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर थी, ठीक है, जो वैश्वीकरण का विरोध कर रही थी। नेक्स्ट आप लिख सकते हैं इसमें सिएटल की लड़ाई एक वैश्विक आंदोलन था जो कि सड़कों पर उतरकर अपने विरोधियों को व्यक्त किया, जिसमें समाज के विभिन्न वर्गों के लोग शामिल थे जो विभिन्न आवाजों और मुद्दों को उठा रहे थे। इस आंदोलन में वैश्विक ध्यान व्यापारिक और आर्थिक संगठनों की नीतियों पर था। यानी ये जो आंदोलन था इसके अंतर्गत सभी समूहों या सभी वर्गों के लोगों ने अपनी भागीदारी निभाई थी और वैश्विक आंदोलन और वैश्विक जो आर्थिक संगठन थे उनके खिलाफ ये नीतियां चलाई जा रही थी, जिसमें निष्पक्ष व्यापार, मानव अधिकार और श्रम अधिकारों के संरक्षण के मामले पर सवाल उठाया गया था। यानी इसके अंतर्गत निष्पक्ष व्यापार और मानव अधिकार और श्रम अधिकारों के बारे में बात की गई थी कि इनके ऊपर चर्चा हमें करनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट आप लिख सकते हैं वैश्वीकरण विरोधी आंदोलनों का मुख्य उद्देश्य था अनुचित और आसान व्यापारिक नीतियों के खिलाफ लड़ना और सामाजिक न्याय की मांग करना। यानी जो सही नहीं है उसके खिलाफ लड़ना और जो सामाजिक न्याय है उसकी मांग करना। इन आंदोलनों में लोगों ने अपने अधिकारों की रक्षा के लिए एकजुट होकर सहायता से समर्थन किया। यानी इन आंदोलनों के दौरान हम देख सकते हैं कि व्यक्तियों ने एकजुट होना शुरू किया और सभी वर्गों के लोगों ने इसमें भागीदारी की। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही वर्ग के लोग इसमें भागीदारी कर रहे हों, नहीं, इसमें हम सभी वर्गों के लोगों को देख सकते हैं। यह आंदोलन समृद्धि और समाज में न्याय को बढ़ावा देने की मांगों को आगे बढ़ाने का एक मुख्य माध्यम बने। यानी ये जो आंदोलन थे ये समाज में जो समृद्धि थी उसको बढ़ाने के लिए, समाज में न्याय को बढ़ावा देने के लिए एक मुख्य मार्गदर्शन के रूप में उभरे और सभी व्यक्तियों को एक सही डायरेक्शन दिखाने का कार्य कर रहे थे। यानी जिस तरह से वैश्वीकरण बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, उसकी तरह से जो उसकी बुराइयां थी उसको भी उजागर करने का इन आंदोलनों ने कार्य किया। आई होप आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। और यहाँ ये हमारा चैप्टर पूरा फिनिश होता है। फॉर मोर वीडियोस आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड ब्लॉगर के साथ भी आप हमारे जुड़ सकते हैं। Okay, and most important thing, अगर आपको हमारी वीडियो और हमारी टीचिंग तरीका अच्छा लगा हो तो आप हमारे app the learners community DU SOL को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको ये सभी फीचर्स मिल जाएंगे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक स्टूडेंट के लिए। वहाँ आपको कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी और आपको नोट्स भी और Question Paper भी प्रोवाइड कराई जाएंगे। तो अगर आपने ये ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो आप जल्दी से इसे डाउनलोड कर लीजिए ताकि जो आपकी स्टडी है वो अच्छी हो सके और आपके ba में अच्छे मार्क्स आ पाएँ। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you for watching everyone, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।